मैली किट्स टीवी एक समय की बात है एक जंगल में बहुत सारे जानवर रहते थे और उसी जंगल में एक खरगोश भी रहता था उस खरगोश का नाम मॉंटी था और वो बहुत जादा शरारती था एक दिन वो पेड के नीचे बैठा आराम कर रहा था मॉंटी उठता है और भागनी लगता है भागो भागो शेर आ रहे है ये सब सुनकर सभी जानवर मॉंटी की तरफ देखने लगते है और भागने लगते है बिल्ली मॉसी भागो तुम भी शेर आ रहे है और डर कर बिल्ली भी जोर जोर से भागने लगती है हिरन भाई तुम भी भागो जल्दी से शेर आ रहे है आगे हिरन अपने बच्चों के साथ पानी पी रहा था जब उसने देखा कि मॉंटी सब को भागने को बोल रहा है तो हिरन ने मॉंटी से पूछा और हिरन अपनी फैमिली को लेकर भागने लगता है थोड़ा आगे बहुत सारी गाए खास खा रही होती है जब उन सब को भागो भागो की आवाज आती है तो सभी एक दूसरे की तरफ देखती है अरे ये शोर कैसा है कुछ कड़बर लग रही है मुझे भी अचानक वहाँ पर उनको एक चूहा भागता हुआ दिखाई देता है अरे रुको चूहे भाई क्या हुआ है जंगल में सब लोग क्यों भाग रहे हैं अरे शेर आ रहा है तुम भी भागो जल्दी से और वो सभी गाए भी भागने लगती है फिर सभी लोग एक बड़े से पेड के पास रुक जाते हैं और वो लोग वहाँ पर देखते हैं कि मॉन्टी जोर-जोर से हस रहा होता है सभी जानवर हैरान परिशान होकर मॉन्टी को देख रहे होते हैं और सोच रहे होते हैं कि ये क्यों हस रहा है सभी जानवरों को काफी घुसा आ रहा था कि मॉन्टी क्यों हस रहा है तुम पागल हो गए हो क्या नहीं मैंने तो सबको पागल बना दिया मतलब मैं बैटा वो बोरो रहा था तो मैंने सुचा चलो कुछ मस्ती करी जाए और मैंने चिलाना शुरू कर दिया कि शेर आ गया शेर आ गया और तुम सब लोग ऐसे भागे यहाँ पर सभी जानवर काफी खुसे में आ जाते हैं और फिर हाथी खरगोश की तरफ आता है और उसे मारने लगता है और उसके पीछे बाकी जानवर भी आ जाते हैं खरगोश को मारने के लिए सभी जानवर खरगोश को काफी मारते हैं मुझे जाने दो मैं आगे से ऐसा नहीं करुँगा भग्वान के लिए मुझे माफ कर दो दोस्तो चलो बस करो काफी है इसके लिए ये अब से इस से कोई बात नहीं करेगा और नहीं इसकी कोई मदद करेगा हाँ हाँ जाओ तुम सब मुझे तुम्हारी कोई मदद नहीं चाहिए बड़े आए मेरी मदद करने के लिए चलो दोस्तों हम चलते हैं बोलने तो इसको फिर मॉंटी अपने घर की ओर चला जाता है मॉंटी अपने घर की ओर चल देता है काफी रात हो रही थी और इस वक्त जंगल में बहुत तेज बारिश हो रही है मॉंटी अपने बेड़ पर सो रहा होता है और अचानक से मॉंटी की नींद खुल जाती है मॉंटी देखता है कि उसके घर में काफी जादा पानी आ गया है जिसे देखकर वो डर जाता है मॉंटी बेड़ करता है शायद बारिश रुख जाएगी और पानी कम हो जाएगा बगर बारिश और तेज हो जाती है और धीरे धीरे पानी और भरता जाता है और एक वक्त पर पानी उसके बेड़ तक भी आ जाता है मुझे लगता है मुझे कई और चलना चाहिए मौन्टी बाहर आकर देखता है कि बाहर काफी तेज बारिश हो रही है और उसे समझ नहीं आता है कि कहां जाए और सबसे पहले वो बिल्ली मौसी के घर जाता है मौसी, मौसी, दर्वाजा खोलो चल्दी से मियाव, मियाव, कौन, कौन हो तुम मौसी, मैं, मौन्टी बारिश काफी तेज थी तो बिल्ली मौसी को दिख नहीं रह था कि बाहर कौन है तू, क्या करने आया है तू मेरे घर में मेरे घर में पानी भर गया है क्या मैं आख के घर पर हुप सकता हूँ बिल्कुल नहीं, तुम्हारी यहाँ कोई मदद नहीं करेगा जाओ यहाँ से मौन्टी निराश होकर वहाँ से चला जाता है फिर मौन्टी गाए के घर जाता है और दर्वाजी पर जाकर आवाज लगाता है गाए चाची, मुझे घर में आने दो बाहर काफी बारी शो रही है चला जाओ तुम यहाँ से कोई नहीं करेगा तुम्हारी मदद मौन्टी पेड के नीचे बैट जाता है और रोने लगता है मौन्टी को काफी ठन भी लग रही थी और वो काप भी रहा था सुभा होती है और जानवर पेड के पास खड़े होते हैं और मौन्टी को देख रहे होते हैं मौन्टी मर चुका होता है तो दोस्तों हमें कभी किसी पर हसना नहीं चाहिए और हमेशा सब की मदद भी करनी चाहिए एक काफी खना जंगल था उस जंगल में काफी जानवर रहते थे वही पर एक खरगोश भी रहता था उस खरगोश का नाम मौन्टी था मौन्टी खरगोश काफी आलसी होता है वो हर काम कल पर टाल देता है मौन्टी खरगोश लेकर सो रहा था मौन्टी के घर के बाहर उसका दोस्त जुगनू आता है मौन्टी काफी गेहरी नींद में होता है जुगनू फिर से दर्वाजे को खट-खट आता है इस बार जुगनू काफी जादा जोड से दर्वाजे को खट-खट आता है मौन्टी भाई, तुम अंदर हो मौन्टी एक तम खबरा कर उठ जाता है अरे कौन है इस वागती जिसने अपन की नेंदी खराब कर दिया अबे कौन है बे मैं हूँ जुगनू मौन्टी सुस्ताते हुए उठता है दर्वाजे को खोलने के लिए इससे भी अभी आना था मौन्टी यहां ऐसा शो करता है जैसे उसको काफी अच्छा लगा हो जुगनू के आने पर जुगनू मेरे भाई मैं अभी तुझे ही याद कर रहा था मगर तू तो अभी सो रहा था ना हाँ मेरा मतलब सोने से पहले तुमें ही याद कर रहा था मैं अच्छा मौन्टी और जुगनू जिस जगह पर रहते हैं वहाँ पर सर्दियों में काफी बर्फ पड़ती है तो उस वक्त में घर से निकलना काफी मुश्किल हो जाता है इसलिए ये लोग उस वक्त के लिए खाना जमा कर लेते हैं मौन्टी थोड़ी देर सोचता है और फिर बोलता है आरे अभी तो काफी टाइम है सर्दिया आने में ऐसा करते हैं हम लोग कल चलते हैं तुम हमेशा सारे काम कल पर क्यो टाल देते हो आरे तुम्हें जाना है तो तुम जाओ मैं तो कली जाओंगा जुगनू को काफी घुस्सा आता है और वो खाने की तलाश में जंगल चला जाता है मौन्टी दर्वाजे को बंद कर देता है और वो फिर से सोने चला जाता है अकले तिन जुगनू अपने घर से फिर निकलता है खाने की तलाश में और आके चलकर मौन्टी का घर आता है मुझे न एक बार मौन्टी से भी पूछ लेना चाहिए अगर परफ पड़ गई तो वो भूगा रह जाएगा जुगनू फिर मौन्टी के घर की तरफ चाता है और दर्वाजे को खट-कटाता है मौन्टी भाई तुम हो खर पर अगर ये आज नहीं चलाना तो अगली बार से इसको नहीं बुलाने होंगा मौन्टी हमेशा की तरह सो रहा होता है मौन्टी भाई मौन्टी भाई अरे ये फिर आ गया आज मौन्टी अपने बेट से उठता है और दर्वाजे को खोलने के लिए अपने रूम से बाहर आ जाता है अरे जुगनू मेरे भाई कैसे हो तुम मैं ठीको भाई तुम कैसे हो बढ़िया बहुत बढ़िया और कैसे आना हुआ तुम चलो के मेरे साथ आज खाने की खोज में क्योंकि अब कभी भी बरफ गिर सकती है ये आज फिर मेरी नीम खराब करने आई गया है मॉन्टी को लगता है कि इसे अब में कैसे भागाऊ फिर मॉन्टी एक बहाना सोचता है जुगनू को भागाने का मॉन्टी भाई तुम बोलो तो मैं तुमारी वेट कर लेता हूँ अरे नहीं नहीं तुम जाओ अभी मुझे टाइम लगेगा क्योंकि मुझे अभी नहाने भी जाना है तुम पक्का आओगे न अरे हाँ भाई आओगा मैं तुम जाओ मैं पक्का आता हूँ जुगनू अपने खाने की तलाश में चल देता है और मॉन्टी फिर से जाकर सोचाता है जुगनू खाने को अपनी बास्किट में डाल रहा होता है इतने में बर्फबारी शुरू हो जाता और जुगनू जल्दी से अपने घर की ओर चल देता है मॉन्टी अभी भी सो रहा होता है अचानक से उसकी आँख खुलती है और वो खिड़की से बाहर देखता है मॉन्टी भाग कर बाहर जाता है और कुछ खाने का सामान ढून रहा होता है मॉन्टी थोड़ी मिट्टी को और खुदता है अब तो कुछ भी नहीं है कहां गई सारी गाजर यहां से मॉन्टी एक दम से बागल सा हो जाता है क्योंकि उसे खाने को कुछ भी नहीं मिलता मॉन्टी को काफी ठंड भी लग रही थी इसलिए वो हार कर अपने घर चला जाता है यह मैंने क्या कर दिया अब मैं कहां से खाना खाऊंगा मेरे पास कुछ खाने को भी नहीं है मुझे अपने दोस्त जुगनू की बात मान लेनी चाहिए थी बच्चों, हमें हमेशा अपना काम वक्त पर करना चाहिए कभी भी अपने काम को कल पर नहीं दालना चाहिए अगर मॉन्टी अपने दोस्त जुगनू की बात मान लेता तो उसके पास खाने के लिए खाना होता एक जंगल में दो दोस्त रहते थे मॉन्टी खरकोश और जुगनू भेड दोनों काफी अच्छे दोस्त थे मॉन्टी थोड़ा शातिर था और अपनी बुध्धी का खलत कामों में इस्तमाल करता था और वहीं जुगनु अपनी बुद्धी का इस्तमाल अच्छे कामों में करता था। दोनों अच्छे दोस्त होने के साथ साथ एक दूसरे के पड़ोसी भी थे। एक बार दोनों कहीं बाहर से घूम करा रही थे। चलो भाई मैं चलता हूँ बहुत थक गये आज और भूख भी काफी लगी है। जुगनू मॉन्टी की इस चाल को समझ नहीं पाता है और वो मान जाता है मॉन्टी को अपने घर ले जाने के लिए मॉन्टी जुगनू के साथ उसके घर की ओर चल देता है आओ भाई अंदर आजाओ तुम्हारा घर जितना बाहर से सुधर है उतना यंदर से भी सुधर है बहुत बहुत शुक्रिया मॉन्टी भाई अरे तुम खड़े क्यों आजाओ यहाँ पर बैठ जाओ हाँ बाई जरूर जुगनू भी मॉन्टी की सूफी पर बैठ जाता है यार तुम बाहर कुछ बोल रहे थे मॉन्टी अपना शैतानी दिमाग चलाता है क्या? तुम काफी ठक गए और तुम्हे हाँ यार ठक तो तुम भी गए हो काफी तो अराम से बैठ जाना और तुम्हे पानी चाहिए क्या? अरे नहीं नहीं पानी नहीं चाहिए मुझे ये तो खाने के लिए कुछ बॉली नहीं रहा है मेरी तो भूख के मारे जान निकल रही है ऐसा करता हूँ इसको बॉली देता हूँ मॉंटी को लग रहा था कि जुगनू उसको भी खाना खाने के लिए बोलेगा बगर जुगनू ने खाना खाने के लिए उससे नहीं पूछा अरे यार इसने तो मुझे बोला ही नहीं मुझे लगता है मुझे ही कुछ करना पड़ेगा जुगनू किचन में अपना खाना गरम कर रहा होता है इतने में मॉंटी वहीं आ जाता है अच्छा जुगनू मैं अपने घर चलता हूँ अरे बाई इतनी जल्दी जुगनु की खाने की प्लेट को देखकर मॉन्टी के मुँ में पानी आ जाता है अरे वा, कितना स्वाधिष्ट खाना लग रहा है कहां खो गयो मॉन्टी भाई अरे कहीं ने, वो तुमारा इतना स्वाधिष्ट खाना देखकर मुझे भी भोक लग गई अगर ये खाना मैंने इसको दे दिया, तो मैं क्या खाऊंगा? ओ, अच्छा, अच्छा, क्या मैं थोड़ा खाना तुम्हारा टेस्ट कर सकता हूँ? मॉन्टी ने अपने शैतानी दिमाह को इस्तमाल किया और जुगनु से उसका खाना मांग लिया जुगनु को समझ नहीं आ रहा था कि वो उसको हाँ बोले या ना, क्योंकि वो मॉन्टी को अपना सबसे अच्छा दोस्त मानता है हाँ भाई, क्यों ने? जुगनु ने भारी मन से अपने खाने की प्लेट मॉन्टी की तरफ कर दी और मॉन्टी ने जट से प्लेट को पकड़ लिया और जुगनु के खाने को खाने लगा जुगनु मॉन्टी को देखता रहा और मॉन्टी खाना खाता रहा अरे तुम भी खाओ ना? मॉन्टी जुगनु का आधे से ज़ादा खाना खा जाता है बास भाई मसा आ गया जुगनु यार तुम तक काफे स्वादेश्ट खाना बनाते हो हा भाई चल भाई मैं चलता हूँ मुझे भी घर जाकर खाना बनाना है ठीक है भाई जुगनु बच्चा हुआ खाना खाकर सो जाता है और मॉन्टी खुश होकर घर चला जाता है मज़ा आ गया आज तुरी का खाना खाके चलो अब सोते हैं मॉन्टी सूरच की रोश्णी से उठ जाता है आरे बड़िया नेदाई रात को जल्दी से तयार हो जाता हूँ और फिर जुगनु के घर चलता हूँ फिर कुछ काने के लिए हे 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 मॉन्टी जल्दी तयार हो जाता है जुगनु के घर जाने के लिए जुगनु भाई तुम घर पर हो जुगनू मॉन्टी के लिए दर्वाजा खोलता है अरे मॉन्टी, तुम इतने सुभे सुभे कैसे? वो मैं जल्दी उड़िया था न, तुम मैंने सुचा कि जुगनू भाई से मिलना जलते हैं हाँ हाँ, आजाओ अंदर जुगनू मॉन्टी को अपने घर के अंदर लेकर आ जाता है मॉन्टी जुगनू की रसोई की तरफ देखता है कि उसने सुभा का नाश्टा कर लिया है कि नहीं तुम अभी उठे हो गया? हाँ यार बस थोड़ी दर पहले ही उठाओ क्यों, क्यों, क्या हुआ? नहीं, बस ऐसे ही पूछा अब मैं इसे कैसे बोलू कि मुझे खाने के लिए चाहिए तो भाई, तुम्हारा सुभा का नाश्टा हो गया? नहीं, अभी तो नहीं घर में कुछ खाने को ही नहीं है मैं बस बाहर जा ही राता खाने की तलाश में मॉन्टी को हमेशा मुफ्त में खाना खाने की आदत थी जब जुगनू ने उससे चलने को कहा तो उसने बड़े भरे मन से हाँ बोल दी मॉन्टी और जुगनू दोनों जंगल की तरफ चल देते हैं खाने की तलाश में काफी ढूंडने के बाद उनको कुछ सबजियां मिल जाती हैं खाने को और दोनों बड़े मजे से सबजियां खा रही होते हैं मॉन्टी और जुगनू दोनों बाते कर रहे थे तो दूर खड़ा एक शेर उनको देख रहा होता है वाँ आज के खाने का इंतिजाम हो गया मेरा शेर थीरे थीरे और चुप चुप के मॉन्टी और जुगनू की तरफ पड़ता है मॉन्टी और जुगनू खाना खाने में इतना व्यस्त होते हैं कि उनको शेर के आने का एहसास ही नहीं होता शेर एक दम से दोनों के सामने आ जाता है और दोनों एक दम से डर जाते हैं मॉन्टी और जुगनू दोनों काफी घबरा जाते हैं शेर को देखकर तब ही मॉन्टी अपनी शातिर दिमाख को चलाता है ये सब सुनकर जुगनू को बहुत बुरा लगता है कि उसके सबसे अच्छी दोस्त ने उसके लिए ऐसा बोला फिर जुगनू भी अपना दिमाख चलाता है शेर जी मैंने तो रात से कुछ भी नहीं खाया है और इस मॉन्टी ने रात को पेट भर के खाना खाया था और आपको तो पता ही होगा खरगोश के दो दिल होते हैं मेरे तो सिफ एक ही दिल है अब आ भी देख लो कि आपको एक दिल वाला जानवर खाना है या दो दिल वाला जुगनु ने अपनी बुद्धी का सही तरीके से इस्तमाल किया और शेर को सोचने पर मजबूर कर दिया ये तुमने सही बोला मज़ा तो दो दिल को खाने में आएगा तो पहले इस खरगोश को कहूँगा और पहर तुम्हें शेर खरगोश को पकड़ लेता है और शेर मॉन्टी को मार देता है और खाने लग जाता है अब जुगनु को टेंशन हो रही थी कि अभी उसकी भी बारी आने वाली है तभी जुगनु का दिमाग फिर से चलता है जुगनु पहले थीरे थीरे शेर से दूर जाता है और फिर शेर की तरफ देखता है शेर अपना खाना खाने में मस्थ था जुगनु मॉका देखकर भागने लग जाता है और भागते भागते अपने घर के अंदर चला जाता है बच्चों, हमें हमेशा सच्चे और अच्छे दोस्त बनाने चाहिए जो आपके बुरे वक्त में आपका साथ दे और आपके लिए हमेशा अच्छा सोचें प्रक्षा रिए हमें प्रक्षा अपके अपके लग्षा Hey kids, if you like the video, don't forget to like and subscribe See you in another video